और हुनर्मन अभिनेत्री जीनत अमान अपने समय की सबसे लोगप्रिय अभिनेत्रियों में से एक है। सत्तर और असी के दशक में उन्होंने फिल्मी परदे पर वह काम कर दिखाया जो उस समय की अभिनेत्रियों की सोच से भी दूर था। फिल्मों में कदम रखने के बाद जीनत ने महिलाओं के लिए बनी सारी रूडिवादिताय तोड़ी और अपनी एक अलग पहचान बनाई। जीनत ने हिंदी फिल्मों में तो कीर्तिमान हासिल कर लिया लेकिन उनकी जिन्दगी कभी सुखद नहीं रही। जीनत अमान का जन्म 19 नवंबर 1951 को बॉम्बे में हुआ। उनकी माता एक महराश्यन ब्रामन थी और उनके पिता अमानुला खान भोपाल के राच्सी परिवार से थे। अमानुला खान ने दूसरे लेकों के साथ मिलकर मुगले आजम और पाकीजा जैसी फिल्मों की पटकथाएं में लिखी है। एक लेखक के रूप में उन्होंने अपना नाम अमान रख रखा था। जीनत अमान का असली नाम तो जीनत खान है, लेकिन फिल्मों में कदम रखने से पहले जीनत ने अपने पिता का यह लेखक वाला उपनाम अपने नाम के साथ जोड लिया था। जीनत अमान को परेशानियों ने तो शुरुआत से ही घेर लिया था। जलसा कोई में तुम्दगी में आए, तो बात बन जाए। जीनत और उनकी माँ दोनों जर्मनी चली गए और इसी के साथ इन दोनों को जर्मनी की नागरिकता भी मिल गई। जीनत के पास अब भारत के अलावा जर्मनी की भी नागरिकता है। जीनत अमान का बचपन ही उथल पुथल से भरा रहा, इसलिए उनकी शिक्षादीक्षा भी अलग-अलग जगों पर हुई. शुरुआती जीवन जीनत का देश में ही बीता, इसलिए उनकी प्राथमिक शिक्षा मुंबई के पास पंचगनी में ही हुई. इसके बाद वह मा के साथ विदेश चली गई तब उन्हें पढ़ने के लिए यूनिवर्सिटी आफ साउधन कैलिफोर्निया लॉस एंजेलिस भेजा गया. जीनत वहां अपनी सनातक की पढ़ाई पूरी करने गई. हालां की उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की ही नहीं. जीनत अमान बच्पन से ही अलग-अलग जगों पर रही हैं. इसलिए वहां अपने भविश्य के बारे में कुछ सोच ही नहीं. अपने बच्पन में पता ही नहीं था कि आखिर बड़े होकर उन्हें करना क्या है? एक बात जरूर थी कि अपनी पारिवारिक दिक्ततों के बावजूद उन्होंने अलग-अलग जगों की संस्कृती और रितिरिवाज देखे, जिससे वहां दुन्यादारी समझने लगी थी. अपनी सनातक की पढ़ाई पूरी नहीं कर पाने के बावजूद वह देश वापस लोटी और फ्रेमिना मैगजीन के लिए लिखने का काम करें। करते हुए जीनत अमान को खुद भी फैशन इंडास्ट्री में उतरने की चाहत हुई। उन्होंने यही से मॉडलिंग शुरू कर दी। जीनत दिखने में खूपसूरत थी इसलिए उन्हें मॉडलिंग में भी अच्छी प्रतिक्रिया मिली। खिताब जीतने वाली जीनत पहली दक्षिन एशियाई महिला बनी। इसके बाद तो जीनत को देश और विदेश की कई प्रतिष्ठित मैगजीनों के कवर पर देखा गया। फिल्मों में जीनत अमान का शुरुआती करियर तो बहुत मुश्किलों भरा रहा। लगातार फ्लॉप होती फिल्मों के कारण उन्होंने इस इंडिस्ट्री को छोड़ने का मन बना लिया था। लेकिन जब उन्हें देव आनंद के साथ हरे रामा हरे कृष्णा में काम करने का मौका मिला तो उनका मन बदल गया। वहां से जीनत ने अपनी अलग पहचान बनाना शुरू की। इसके बाद तो यादों की बारात, रोटी कपड़ा और मकान, वारंट, धरम वीर, छैला बाबू, सत्यम शिवम सुंदरम जैसी कई फिल्मों में जीनत अमान ने शांदार काम किया। जब जीनत अमान में सत्तर और असी के दशक के सबसे बड़े अभिनेताओं जैसे अमिताब बच्चन, धरमेंद्र, जीतेंद्र, राजेश खन्ना आधी के साथ काम कर लिया तो जीनत का रुटबा अलग ही बन गया। वहां उस समय की सबसे बड़ी अभिनेत्रियों जैसे रेखा, परवीन बॉबी और हेमा मालिनी के जैसी पहचान रखने लगी। यही कारण रहा कि जीनत अमान सत्तर और असी के दशक की सबसे महंगी अभिनेत्रियों में से एक बनी। जीनत की लोकप्रियता की बहुत अच्छी थी और उनका काम भी शानदार था इसलिए फिल्म निर्माता और निर्देशकों की उनके यहां लाइन लगी रहती थी। जीनत अमान ने देव आनन की जिस फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा से फिल्मों में पहचान बनाई उसमें वह खुले आम शराब और गांजा पीते हुए नजर आई। उस समय की अभिनेत्रियों के लिए यह कोई आम बात नहीं थी। दरसल ऐसा माना जाता था कि यह सब चीजे महिलाओं के लिए नहीं बनी। इनका सेवन सिर्फ पुरुश ही कर सकते हैं। चाहे वह असल जिंदगी हो या फिर फिल्मी पड़दा। लेकिन अपने ऐसे कुछ और किरदारों के चलते जीनत ने लोगों की उस सोच को ही बदल कर रख दिया। इसलिए जीनत को हिंदी सिनेमा में बदलाव लाने वाली अभिनेत्री के रूप में भी देखा जाता है। अपने करियर की एक फिल्म अब्दलाव में जीनत अमान ने संजय खान के साथ काम किया है। बताया जाता है कि इस फिल्म के दौरान ही संजय और जीनत के बीच नजदीकियां बड़ी और गुक्चुक तरीके से इन दोनों ने शादी भी कर ली। लेकिन इन दोनों की शादी को गैर कानूनी माना गया। क्योंकि उसका कोई गवा और सबूत नहीं था। संजय भी शादी की बात से मुकर गए इसलिए शादी कभी मान्य नहीं हुई। बताया तो ऐसा भी जाता है कि संजय खान ने इसी फिल्म के दौरान एक होटल में चल रही पार्टी के बीच जीनत को बुरी तरह पीट दिया था। इसकी चोट का निशान आज भी उनकी आख पर है। कानूनी रूप से अपनी शादी जीनत अमान ने एक संघर्शशील अभिनेता मजहर खान से की। इस शादी से भी वहाँ खुश नहीं थी फिर भी बस रिष्टे को कायम रखने के लिए वहाँ बिना कुछ कहे आगे बढ़ती रही। इस शादी से जीनत अमान को दो बच्चे हैं। एक अजान खान है जनोंने बैंक्स्टर ऐसी फिल्म का निर्देशन किया है। और दूजरे जहान खान है जो एक म्यूजिक कंपोजर है। उन्होंने वर्ष 2000 की फिल्म डैंग में एक क्यामियो भी किया। शादी के तेरा वर्ष बाद जब मजहर ठान की मौत हो गई तब से जीनत अपने बच्चों के साथ ही रहती है। चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं। अगले वीडियो में तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें।